Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है पैरा ओलंपिक गेम्स। जैसा कि ओलंपिक कई रूपों में खेला जाता है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, शीतकालीन ओलंपिक और पैरा ओलंपिक। दोस्तों, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और शीतकालीन ओलंपिक के बारे में यदि आपको फुल डिटेल में जानना है तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर देख लीजिए। तो चलिए जानते हैं पैरा ओलंपिक गेम्स के बारे में। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों, पैरा ओलंपिक गेम्स विकलांग खिलाड़ियों के लिए आयोजित किया जाता है। इसके जनक जो है सर गुडविन गटमान है, यानी इसको शुरुआत करने वाले, पैरा ओलंपिक की शुरुआत करने वाले कौन थी? सर गुडविन गटमान। दोस्तों, जब दूसरा विश्व युद्ध हो रहा था उसके बाद जो घायल सैनिक थे उन सबको मुख्य धारा से जोड़ने के मकसद से, यानी खास तौर पर ये खेल जो है शुरुआत किया गया स्पाइनल इंजरी के शिकार सैनिकों को ठीक करने के लिए। यानी उस समय जो हुआ था, जो सैनिक शिकार हुए थे उन सब में स्पाइनल इंजरी हो गया था, तो उस सैनिक, उन सैनिकों के स्पाइनल में जो इंजरी हो गया था उन सबको ठीक करने के लिए सर गुडविन गटमान ने paralympic games की शुरुआत की। तो सबसे पहले इसकी शुरुआत कब हुआ? 1948 के लंदन में, ठीक है ना। सबसे पहले शुरुआत कब हुआ? 1948 लंदन में। तब इसे अंतर्राष्ट्रीय व्हील चेयर गेम्स या स्टॉक मिड विले खेल कहा जाता था। तो जिसमें शुरुआत हुआ 1948 में पैरा ओलंपिक गेम्स, उस समय इसको पैरा ओलंपिक नहीं कहा जाता था, उसको इसमें क्या कहा जाता था? सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय व्हील चेयर गेम्स या स्टॉक मिड विले खेल। तो यहाँ पे क्वेश्चन विशेष रूप से ये जरूर बन सकता है कि स्टॉक मिड विले खेल क्या है या अंतर्राष्ट्रीय व्हील चेयर गेम्स क्या है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये बनेगा कि सबसे पहले जब पैरा ओलंपिक होता था गेम्स पुराने समय में सबसे पहले, तो उसको अंतर्राष्ट्रीय व्हील चेयर गेम्स या स्टॉक मिड विले खेल कहा जाता था। तो इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिए। फिर 1948 में तो इसकी शुरुआत हुई थी लंदन में, जिसे अंतर्राष्ट्रीय व्हील चेयर गेम्स या स्टॉक मिड विले कहा जाता था। बट इसका आधुनिकीकरण जो है, यानी इसका वास्तविक शुरुआत जो है 1960 रोम में हुआ। तो इसका वास्तविक शुरुआत यानी आधुनिकीकरण जो है 1960 रोम में हुआ। बट इसको पैरा ओलंपिक के नाम से कब पुकारा जाने लगा, यानी कब से इसका नाम पैरा ओलंपिक पड़ा, तो 1988 के सियोल ओलंपिक, ठीक है ना, 1988 के सियोल ओलंपिक से इसको पैरा ओलंपिक कहा जाने लगा। नहीं तो इससे पहले इसको क्या बोला जाता था? व्हील, अंतर्राष्ट्रीय व्हीलचेयर गेम्स या स्टॉक मिड व्हील खेल, ठीक है ना। तो यहाँ विशेष रूप से ध्यान दीजिए कि शुरुआत सबसे पहले 1948 में हुआ था, आधुनिकीकरण 1960 में हुआ वास्तविक, और पैरा ओलंपिक के नाम से जाना जाने लगा इसको उन्नीस सौ अट्ठासी सियोल ओलंपिक में, ठीक है ना। तो नेक्स्ट है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति, इसका क्या कार्य है? ये पैरा ओलंपिक खेलों को नियमित करने वाली संस्था है इसको, यानी पैरा ओलंपिक खेलों के देखरेख या सभी आयोजन संबंधी नियमों को करने वाली जो है अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति है। जैसे अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति होती है ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के लिए, उसी प्रकार ये अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति होती है, जिसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ नवासी में हुआ, ठीक है ना। सब इसकी स्थापना को उन्नीस सौ नवासी में हुआ। इसका मुख्यालय जो है बॉन जर्मनी में। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है दोस्तों, जैसे आईओसी के बारे में पूछता है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बारे में, इसके ऊपर भी क्वेश्चन बना सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति क्या है और इसकी स्थापना कब हुई, मुख्यालय कहाँ है। तो पैरा ओलंपिक समिति को नियमित करने वाली संस्था है एक अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति। इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ नवासी में हुआ और मुख्यालय जो है बॉन जर्मनी में हुआ। तो इस विशेष रूप से ध्यान दीजिए। और इसका ध्येय जो था, यानी आदर्श ध्येय क्या था इसका? स्प्रिंट इन मोशन, ठीक है ना। पैरालंपिक खेलों का ध्येय क्या था? स्प्रिंट स्पिरिट इन मोशन, ठीक है ना।
दोस्तों चलिए जानते हैं पंद्रहवीं ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक गेम्स 2016 ये कहाँ पे आयोजित हुआ था? रियो डी जेनेरियो, ब्राजील। दोस्तों जैसे ग्रीष्मकालीन, जैसे Olympic games जो है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और शीतकालीन ओलंपिक होता है, उसी प्रकार से पैरा ओलंपिक भी ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन होता है। जो ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक होता है वो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के साथ ही होता है और जो शीतकालीन होता है वो शीतकालीन ओलंपिक के साथ होता है। तो 2016 में जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक हुआ था, उसी वर्ष ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक भी संपन्न हुए थे, ठीक है ना। और रियो डी जेनेरियो में हुआ था ओलंपिक भी और पैरा ओलंपिक दोनों, ठीक है ना। तो ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक गेम्स 2016 कहाँ आयोजित हुआ था? रियो डी जेनेरियो, ब्राजील में। और इसमें कितने देश शामिल हुए थे? एक सौ उनसठ देश भाग लिए थे और 22 खेल इसमें शामिल थे। 2016 के Paralympic games में प्रथम स्थान चीन का था, जो टोटल मेडल दो सौ उनतालीस
था, जिसमें से 107 गोल्ड, इक्यासी सिल्वर और इक्यावन ब्रॉन्ज मेडल था, यानी रजत पदक था। तो चीन अव्वल नंबर पर रहा और दूसरा स्थान जो है ग्रेट ब्रिटेन का है, जिसमें टोटल मेडल जो है एक सौ सैंतालीस है, जिसमें से चौंसठ गोल्ड, उनतालीस सिल्वर और चौवालीस ब्रॉन्ज मेडल। तीसरा स्थान यूक्रेन का था 117 मेडल के साथ, जिसमें से इकतालीस गोल्ड, सैंतीस सिल्वर और उनतालीस ब्रॉन्ज मेडल था। और Paralympic games 2016 में भारत का स्थान तिरालीसवां था और इन्होंने चार पदक प्राप्त किया था, यानी एक सौ उनसठ देशों में से इसका स्थान तिरालीसवां था और चार पदक प्राप्त किया। ये चार पदक कौन कौन प्राप्त किए थे चलिए जान लेते हैं, इसको ध्यानपूर्वक देखिएगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ये चार पदक प्राप्त किए मरियप्पन थंगावेलु, ठीक है ना। पहला है मरियप्पन थंगावेलु जो है ये ऊंची कूद में स्वर्ण पदक प्राप्त किए, ठीक ना, ऊंची कूद क्या प्राप्त किए, स्वर्ण पदक। और देवेंद्र झाझरिया जो राजस्थान के थे, तो देवेंद्र झाझरिया ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक प्राप्त किया। दीपा मलिक जो हरियाणा की थी, ठीक है ना, दीपा मलिक जो हरियाणा की है, तो वो गोला फेंक में रजत पदक प्राप्त किया। नेक्स्ट है वरुण, इन्होंने ऊंची कूद में कांस्य पदक प्राप्त किया। तो ऊंची कूद में दो लोग प्राप्त किए, एक मरियप्पन थंगावेलु ऊंची कूद में स्वर्ण पदक प्राप्त किए, तो वरुण जो है ऊंची कूद में कांस्य पदक प्राप्त किए, ठीक है ना। और देवेंद्र झाझरिया भाला फेंक में स्वर्ण पदक और दीपा मलिक गोला फेंक में रजत पदक। यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों सौ परसेंट है कि ये पूछा जा सकता है, तो इसे जरूर ध्यान में रख लीजिए।
नेक्स्ट है भारत ने पैरा ओलंपिक में सबसे पहले कब भाग लिया? तो 1960 के रोम ओलंपिक में। भारत ने पैरा ओलंपिक में सबसे पहले कब भाग लिया? तो 1960 के रोम ओलंपिक में भाग लिया। ये वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो यहाँ पे जरूर ध्यान रखिए कि भारत ने सबसे पहले कब भाग लिया पैरा ओलंपिक में, तो 1960 के रोम ओलंपिक में, ठीक है ना। भारत की पैरा ओलंपिक में कुल पदकों की संख्या कितनी है? 12, यानी अब तक जितने ही पैरा ओलंपिक हुए हैं 1948 से लेकर अब तक, तो उसमें भारत के कुल कितने पदक जीते हैं, तो वो 12 पदक कुल जीते हैं और उसमें से 4 स्वर्ण, 4 रजत और 4 कांस्य पदक जीता है।
दोस्तों यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट है कि भारत पैरा ओलंपिक में पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है, ठीक है ना। पैरा ओलंपिक में पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन है? मुरलीकांत पेटकर। और स्विमिंग में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है 1972 में, ठीक है ना। तो भारत की तरफ से पहली बार इन्होंने जीता है कोई पदक, ठीक ना। उन्होंने गोल्ड मेडल जीता स्विमिंग में 1972 में। तो मुरलीकांत पेटकर जो है पैरा ओलंपिक में कोई पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय बने हैं, ठीक है ना।
और बहुत सारे भारत के पदक विजेता हैं। तो अब तक के बारह भारत की पैरा ओलंपिक में अब तक कुल बारह पदक जीते हैं। उन बारह पदक में जीतने वाले खिलाड़ियों के नाम निम्न है। जैसे कि पहला है मुरलीकांत पेटकर उन्नीस सौ बहत्तर स्वर्ण पदक जीते हैं स्विमिंग में, जो पैरा ओलंपिक में कोई पदक जीतने वाले पहले भारतीय हैं। फिर दूसरा है जोगिंदर बेदी उन्नीस सौ चौरासी में कांस्य पदक साठ फुट में जीते हैं। नेक्स्ट है जोगिंदर बेदी उन्नीस सौ चौरासी में कांस्य पदक जेवलिन थ्रो में जीते हैं। फिर नेक्स्ट है चौथा है जोगिंदर बेदी उन्नीस सौ चौरासी कांस्य पदक डिस्कस थ्रो, यानी जोगिंदर बेदी ने उन्नीस सौ चौरासी में तीन पदक जीते हैं, वो भी कांस्य पदक जीते हैं तीनों में, जेवलिन थ्रो, साठ फुट डिस्कस थ्रो में। नेक्स्ट है पांचवा है भीमराव केसारकर उन्नीस सौ चौरासी में रजत पदक भाला फेंक में जीते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है देवेंद्र झाझरिया 2004 स्वर्ण पदक जीते हैं भाला फेंक में, ठीक है ना। सेवेंथ है राजेंद्र सिंह राहेल 2004 कांस्य पदक जीते हैं भारोत्तोलन में, ठीक है ना। और नेक्स्ट है एट है गिरीशा नाग राजे गोडा, इन्होंने 1912 में रजत पदक ऊंची कूद में जीता है। नेक्स्ट है मरियप्पन थंगावेलु जो है 2016 में स्वर्ण पदक ऊंची कूद में जी, जीता है, ठीक ना। देवेंद्र झाझरिया 2016 में स्वर्ण पदक भाला फेंक में और दीपा मलिक 2016 रजत गोला फेंक में जीता है और वरुण जो है 2016 में कांस्य पदक ऊंची कूद में जीता है। तो यहाँ पे इतना सब तो याद नहीं हो सकता दोस्तों, बट जो इम्पोर्टेंट है जैसे कि मुरलीकांत पेटकर उन्नीस सौ बहत्तर स्वर्ण पदक स्विमिंग में जीता था, जिन्होंने जो पैरा ओलंपिक में पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय हैं, ठीक है ना। और यहाँ पे देवेंद्र झाझरिया को जरूर याद कर लीजिए, जिन्होंने 2004 में या 2016 में स्वर्ण पदक जीता है भाला फेंक में, ठीक है ना। और जोगिंदर जोगिंदर बत्रा जो है, जोगिंदर बेदी जो है उन्नीस सौ चौरासी में तीन मेडल जीते हैं कांस्य पदक, वो भी किसमें, सात foot discus throw javelin throw में, ठीक है ना। दीपा मलिक ने गोला फेंक में 2016 में रजत पदक और मरियप्पन थंगावेलु 2016 स्वर्ण पदक ऊंची कूद में जीता है। तो इन सबको मेन मेन पॉइंट को जरूर याद कर लीजिए, पूरा तो याद नहीं हो सकता है, बट जो एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है उस टॉपिक को जरूर याद कीजिए। तो शीतकालीन दोस्तों, शीतकालीन पैरा ओलंपिक खेल 2018 में प्योंगचांग दक्षिण कोरिया में संपन्न हुआ था, बट भारत ने उसमें भाग नहीं लिया था और उसमें 2018 की शीतकालीन पैरा ओलंपिक में यूएसए प्रथम स्थान पर रहा था। तो शीतकालीन पैरा ओलंपिक जो है, जब शीतकालीन ओलंपिक होता है उसी टाइम उसी वर्ष में ये भी संपन्न होता है। जैसे कि शीतकालीन ओलंपिक जो था वो भी 2018 में प्योंगचांग दक्षिण कोरिया में हुआ था और शीतकालीन पैरा ओलंपिक भी प्योंगचांग दक्षिण कोरिया में हुआ था, जिसमें भारत ने भाग नहीं लिया था, यूएसए प्रथम स्थान पर रहा।
तो दोस्तों ये था पैरा ओलंपिक के बारे में फुल डिटेल में।
दोस्तों, इसमें जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम से रिलेटेड उसे ज़रूर नोट डाउन कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे उन तक भी आपके माध्यम से ये वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों, यदि आपके मन में Physicaleducation से रिलेटेड कोई भी टॉपिक समझ में ना आता हो तो उससे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, मैं उसका डाउट ज़रूर क्लियर करूँगी।
तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे वीडियो आगे पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।